जय माँ। गोपाल नामक एक शिष्य को विलक्षण आदत थी। जब जब वह श्री माता जी के पास आता था, तब तब अपना एक पग ऊपर लेके दूसरे पग से खड़े रहकर आशीर्वाद माँगता था। एक दिन ऐसा हुआ कि श्री माता जी के समक्ष ऐसे ही खड़े रहकर आशीर्वाद लेने नीचे जब झुका तो श्री माता जी ने उनके हाथ अपने हाथ में ले लिए और अचानक श्री माता जी तल्लीनता में चली गई। कई बार ऐसा होता था, जब श्री माता जी आशीर्वाद दे रही हो, तब अचानक वह तल्लीन हो जाती थी। कोई कोई बार तो ये तल्लीनता, ध्यानस्थ अवस्था एक एक घंटे तक चलती थी। आज गोपाल की दशा बुरी हो गई। दस मिनट तक बिना हलन चलन वह एक पैर पर खड़ा रहा। ये कोई ऐसी बात तो थी नहीं। और श्री माता जी तो दस मिनट तल्लीन रही। श्री माता जी की तल्लीनता भंग न हो, वो ख्याल करते हुए गोपाल भी अपना हाथ बिना हलाए, वो सीधा किए बिना खड़ा ही रहा। जैसे श्री माता जी अपनी तल्लीनता में से बाहर निकली और आँखें खोली तो ज़ोर से हंसने लगी। गोपाल ने पूछा, माँ, आप क्यों हंस रहे हो? सीधा सा जवाब दिया, तेरी दशा पर तो हंस रही हूँ। श्री माता जी गोपाल की खड़े रहने की विलक्षणता बरोबर अच्छे तरह से पहचानते थे। गोपाल ने जवाब दिया, हाँ माँ, मैं तो मेरा एक पग हमेशा ही ऊपर करके रहता हूँ, लेकिन आज लगा कि मैं पूरा बंधन में आ गया। फिर उसने माताजी से पूछा, श्री माँ, आप जरा बताओ, ऐसे आप अचानक से तल्लीन क्यों हो जाते हैं? कहाँ चले जाते हैं माँ? श्री माताजी ने गहराई से उत्तर दिया, किसी ने मेरी मदद मांगी थी, मदद के लिए साथ दिया था गोपाल। उनको बहुत जल्दी मेरी ज़रूरत थी, इसीलिए मैंने सोचा मैं गोपाल को राह पर रख दूँ और मदद के लिए चली जाऊँ। जय माँ।